Hello guys, welcome to Nd Tech Info YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Realme 11 5G के बारे में, जो बहुत ही जल्दी हमें इंडिया में देखने को मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर 6.7 इंच की फुल एच डी प्लस एक एल सी डी डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है, जिसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलने वाली नहीं है, यहाँ पर एल सी डी डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। लेकिन यहाँ पर realme के एक एमोलेड डिस्प्ले देना चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर आपको एक फुल एच डी प्लस की डिस्प्ले देखने को मिलती है। अब बात करते हैं स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो ये स्मार्टफोन एक फाइव जी स्मार्टफोन होने वाला है, इसलिए स्मार्टफोन में हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से मीडियाटेक डायमेंसिटी का 6100 का चिपसेट देखने को मिलने वाला है, जो एक न्यू चिपसेट है और ये स्मार्टफोन में हमें देखने को मिलने वाला है। इसमें माली जी फिफ्टी सेवन का जी पी यू देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको गेमिंग में भी कोई दिक्कत देखने को मिलना नहीं है। यहाँ पर गेमिंग भी आप नॉर्मली से कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत देखने को मिलना नहीं है, क्योंकि ये स्मार्टफोन का सबसे हाईलाइट फीचर है इसका प्रोसेसर। इसमें हमें फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिलता है, इसलिए स्मार्टफोन में बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं स्मार्टफोन कैमरे के बारे में। तो यहाँ पर 100 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलने वाला है, जिसमें 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर डेप्थ सेंसर देखने को मिलने वाला है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर भी देखने को मिलने वाला है। बात करें स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरे के, तो यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है, जो आगे की तरफ सिंगल पंच होल में होने वाला है। यहाँ पर कैमरा सोनी का नहीं बल्कि सैमसंग का सेंसर होने वाला है, इसलिए स्मार्टफोन में हमें कैमरा नॉर्मल से देखने को मिलने वाला है। इसमें इतने बढ़िया कैमरा देखने को मिलना नहीं है, क्योंकि स्मार्टफोन का सबसे हाईलाइट फीचर इसका फाइव जी प्रोसेसर है, इसलिए स्मार्टफोन में हमें डिसेंट कैमरा देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलने वाली है, जिसमें 67 वाट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, जो इन बॉक्स होने वाला है। तो यहाँ पर आपको बैटरी के डिपार्टमेंट में कोई दिक्कत देखने को मिलना नहीं है। यहाँ पर आपको बैटरी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाली है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी जो आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाली है और उसी के साथ यहाँ पर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको बैटरी के डिपार्टमेंट में कोई दिक्कत देखने को मिलना नहीं है। अब बात करते हैं स्मार्टफोन के ओएस के बारे में। तो यहाँ पर Realme U I four point zero का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है और एंड्रॉइड 13 का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया हमें यू आई देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं स्मार्टफोन के प्राइस की और Launch डेट के बारे में। तो बताया जा रहा है स्मार्टफोन हमें 15,000 से 20,000 के बीच में देखने को मिलने वाला है। और बात करें स्मार्टफोन के Launch डेट की, तो ये स्मार्टफोन हमें अगस्त की 15 तारीख से 20 तारीख के बीच में हमें इंडिया में देखने को मिल सकता है। आपका वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइल।